हेलो एवरीवन, तो आज हम आपके साथ बिल्कुल नई वॉच मैक्स प्रो स्काई, जो कि मैक्सिमा की बिल्कुल नई लॉन्च है, इसमें Bluetooth Calling फीचर का आपको सपोर्ट मिल जाता है और 1.85 इंच लार्ज HD Display आपको इसमें देखने को मिल जाती है। इसके अलावा इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि एक सरप्राइज़ पैकेज है बिल्कुल स्मार्ट वॉचेज़ में। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bluetooth Calling का सपोर्ट, AI Voice Assistant आपको मिल जाता है, Screen Lock यहाँ पे आपको सपोर्ट है, यहाँ पे आप पासवर्ड के थ्रू अपना Screen Lock लगा सकते हैं और बहुत ही शानदार feature add personalised QR code का। यहाँ पे आप अपना QR Code ऐड कर सकते हैं, बिजनेस QR Code ऐड कर सकते हैं, पे व्हाट्सएप, फेसबुक और बहुत सारी एप्लीकेशन का सपोर्ट। और यहाँ पे आपको एक Always On Display का सपोर्ट मिलता है जिसमें आप 30 मिनट्स के लिए अपनी डिस्प्ले को ऑन रख सकते हैं, बट यहाँ पे आपकी बैटरी बहुत जल्दी कंज्यूम होती है, तो इस फीचर्स का कम से कम इस्तेमाल करें जिससे कि आपकी बैटरी ड्रेनेज कम हो। यहाँ पे आपको और इसके अलावा Sleep Monitor, HR monitor, Stress Monitor, SpO2 monitor, calories, multi sport mode और बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो आइए इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी से और देखते हैं ये बिल्कुल नई शानदार स्मार्ट वॉच। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है पेयरिंग कार्ड और यहाँ पे आपका ये रही Max Pro Sky smart watch. तो पहले लुक्स में आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम फिनिश दिया गया है और यहाँ पे मेरे पास Gold Black वेरिएंट है। तो एक बार आप ओवरव्यू देख सकते हैं। यहाँ से इस स्लिप को हटा दें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम फिनिश दी गई है डिस्प्ले में और काफ़ी अच्छे डायल्स यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे 3 इनबिल्ट डायल का सपोर्ट है और बाकी आप 150 plus cloud based watch faces app के थ्रू आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आइए इसके फंक्शंस के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आपको heart rate, weather, activity, sleep report और म्यूज़िक का सपोर्ट मिल जाता है। अगर इस साइड स्वाइप करें तो आपको Split Screen मिल जाती है। जैसे ऊपर स्वाइप करते हैं तो मैसेज देखने को मिल जाते हैं, ऊपर से नीचे करते हैं तो कंट्रोल सेंटर मिल जाता है। और क्राउन बटन को प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेन्यू का सपोर्ट आपको मिल जाता है और इसमें आप काफ़ी सारे फीचर्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। इसको डबल प्रेस करने से आपकी Menu Styles चेंज हो जाती है और आपको यहाँ पे 3 मेन्यू का सपोर्ट मिलता है। जो भी आपको पसंद है उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं। तो आइए इसको जल्दी से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको पेयरिंग कार्ड से एक QR Code स्कैन करना है और इसकी एप्लीकेशन के लिए बस आपको ये लिंक क्लिक कर देना है और आप यहाँ पे डायरेक्टली प्ले स्टोर पे आ जाते हैं। प्ले स्टोर ओपन करना है आपने।
तो यहाँ पे वियर फिट प्रो के नाम से आपको ऐप देखने को मिल जाती है, इंस्टॉल कर लीजिए। तो यहाँ पे ऐप इंस्टॉल हो रही है, इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे परमिशंस एग्री करनी है, I know करना है और यहाँ पे अलाउ कर देना है। और यहाँ पे आपको लॉगिन पेज मिल जाता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है पॉलिसीज़ पे, और यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप साइन अप कर सकते हैं या गूगल से लॉगिन कर ले कर सकते हैं। तो गूगल से लॉगिन कर लेते हैं, सबसे इजी प्रोसेस है। यहाँ पे मैं गूगल से स्टार्ट कर देता हूँ लॉगिन इसकी। तो यहाँ पे लॉगिन प्रोसेस गूगल के थ्रू हो जाता है बहुत ईजिली। यहाँ पे परमिशंस को अलाउ कर देना है वाइल यूजिंग द ऐप. तो यहाँ से बैक आ जाना है, डिवाइस में आपको जाना है और यहाँ से राइट स्वाइप करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है क्लिक टू स्कैन का, और यहाँ पे आपने ऐप में स्कैन के लिए ऑप्शन दबाना है और कैमरे की परमिशंस अलाउ करनी है और कनेक्ट करने के लिए इसको स्कैन कर लेना है। तो यहाँ पे आपकी बहुत ईजिली पेयरिंग हो जाती है और इसको डन कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत इजी पेयरिंग है और इसको टर्न ऑन कर देना है मैसेज नोटिफिकेशन को, वियर फिट को अलाउ करना है और बैक जाना है, I know यहाँ पे अलाउ करना है कॉन्टैक्ट्स, फ़ोन, एसएमएस, जिससे कि आपकी नोटिफिकेशंस वॉच आसानी से रीड कर पाए और कोई वहाँ पे प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे डन कर देना है और यहाँ पे आप बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के लिए सेटिंग्स में जाके बैटरी से इसको रिमूव कर सकते हैं, जिससे कि ऐप आपकी कंटिन्यूस चलती रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले कनेक्ट कनेक्शन इंटरफेस में आपको डायल्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे डायल्स आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप कोई भी चूज़ करके यहाँ पे डायरेक्टली अपनी वॉच में इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको नोटिफिकेशंस मिल जाती हैं। इसके लिए आपको जो भी ऐप्स आपको ऑन करनी है यहाँ से ऑन कर सकते हैं, पर यहाँ पे जितनी भी ऐप्स आप ऑन करते हैं उसके हिसाब से आपकी बैटरी का कंजप्शन रहता है, तो उस हिसाब से आप आपकी फेवरेट ऐप्स यहाँ से ऑन कर सकते हैं। उसके लिए आपका ये ऑप्शन ऑन होना चाहिए सबसे ऊपर। इसके बाद आपको मिल जाता है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन। यहाँ पे आप अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं एक यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ और बैक। तो इससे क्या है, आपके जो भी कॉन्टैक्ट सेव होते हैं वो आपकी वॉच में डायरेक्टली चले जाते हैं और आप आराम से यहाँ से डायरेक्टली वॉच के थ्रू कॉल कर सकते हैं और उनका नाम देख सकते हैं। यहाँ पे बिज़नेस कार्ड के ऑप्शन में आपके पास ये ऑप्शन रहता है कि यहाँ पे आप किसी भी ऐप का क्यूआर कोड डाल सकते हैं और यहाँ पे स्पेसिफिकली व्हाट्सएप में आप आ, कोई भी क्यूआर कोड डाल सकते हैं, जैसे कि आपका पर्सनलाइज्ड कोई क्यूआर कोड है, बट आपको इमेज प्रॉपर होनी चाहिए क्यूआर कोड की, जिससे कि वो सपोर्ट करे तो यहाँ पे क्लिक करके आप कोई भी क्यूआर कोड डाल सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे अपने व्हाट्सएप का क्यूआर कोड डाउनलोड कर लेता हूँ। कि आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप का क्यूआर कोड खुल जाता है और इसका स्क्रीनशॉट ले लें। स्क्रीनशॉट आपका गैलरी में सेव हो जाता है और यहाँ से आपको प्लस करके यहाँ से आपको क्यूआर कोड मिल जाता है और यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऊपर से जाके इसको सेलेक्ट कर दें और ओके कर दें। यहाँ पे इमेज अपलोड हो जाती है और बाइंड कर दें जिससे कि आपकी वॉच में ये शो हो जाए। उसको आप यहाँ से ऊपर से नीचे स्वाइप करके ये ऑप्शंस के साथ देख सकते हैं। यहाँ पे आपका क्यूआर कोड अपलोड हो चुका है और बड़े इजीली आप यहाँ से किसी को भी अपने व्हाट्सएप का क्यूआर कोड शेयर कर सकते हैं और इजीली फ्रेंड्स बना सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आप कहीं भी अपनी वॉच से डायरेक्टली क्यूआर कोड स्कैन करवा सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको Weather रिपोर्ट्स मिल जाता है, फाइंड डिवाइस का ऑप्शन मिल जाता है, health remind, alarm and other settings में आपका यहाँ पे आवरली ऑटोमेटिक मेजरमेंट है, इसको ऑफ कर ले, नहीं तो आपके हार्ट रेट का सेंसर कंटिन्यूसली ऑन रहता है जिससे आपकी बैटरी कंज्यूम बहुत जल्दी होती है। रेज your wrist से आपको जैसे ही आप अपनी हैंड का मूवमेंट करते हैं या रिस्ट का मूवमेंट करते हैं तो आपकी स्क्रीन लाइट अप हो जाती है, उसके लिए ऑप्शन है। ट्वेल्व आवर क्लॉक से आप डिफाइन कर सकते हैं, आपको ट्वेल्व आवर या ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट चाहिए। और बाकी इसके अलावा फर्मवेयर अपडेट है, restore factory setting and device info. तो ये सब फीचर्स आपको आपके फ़ोन से वॉच के थ्रू मिल जाते हैं। आइए वॉच में देख लेते हैं आपको क्या-क्या मिलता है। तो यहाँ पे आपको heart rate, S P O two, sports, telephone activity, sleep report, weather, M E T index, stop watch, music, timer, pressure, message, setting. Pressure का यहाँ पे मीनिंग है Stress Monitoring से। और सेटिंग्स में आप जा सकते हैं, वॉइस असिस्टेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है। और वॉइस असिस्टेंट को एक्टिवेट करने के लिए आपको जस्ट ये Bluetooth Calling वाला ऑप्शन ऑन करना है। Bluetooth Calling का ऑप्शन के बाद आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे कनेक्शंस में, तो यहाँ पे मैक्स प्रो एस के अंडरस्कोर कॉल करके आपके पास ब्लूटूथ का ऑप्शन आ जाता है, इसको कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे पेयरिंग रिक्वेस्ट आपसे पूछे जाएगा और यहाँ पे आपका एस के कॉल और Bluetooth Calling Function एक्टिवेट हो जाता है। तो आप इसको डायरेक्टली यहाँ से जाके मेन्यू में जाके और टेलीफोन ऑप्शन से आप recent calls, contact person, Dial Pad सब यहाँ से चेक कर सकते हैं। आइए इसकी स्पीकर क्वालिटी चेक कर लेते हैं। तो आवाज़ आप देख सकते हैं काफ़ी क्लियर आपको यहाँ पे आवाज़ मिल जाती है।
ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ।
तो आप देख सकते हैं इसमें एच डी स्पीकर्स का यूज़ किया गया है और माइक की क्वालिटी भी आपको अच्छी मिल जाती है, जिससे कि आपकी आवाज़ सुनना और यहाँ से जो भी आपकी आवाज़ जाएगी काफ़ी अच्छी जाएगी। तो इसमें आपको ये सब फीचर्स बहुत अच्छे मिल जाते हैं। और Always On Display के फीचर को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग में जाना है और Always On में यहाँ पे आप टाइमिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है five, ten, fifteen, twenty, thirty minutes के लिए। अगर मैं थर्टी मिनट्स के लिए लगा देता हूँ तो यहाँ पे बैटरी कंजम्पशन बहुत तेज़ हो जाती है। यहाँ पे ऑन करने के लिए इस ऑप्शन को ऑन कर दें तो यहाँ पे आपको वार्निंग आएगी that this option will reduce the battery very greatly. इसको आप मैक्सिमम टाइम ऑफ ही रखें। अगर मैं इसको ऑन कर देता हूँ तो यहाँ पे मेरी ये डिस्प्ले ऑन रहेगी जो आपका डायल आपने डिफ़ॉल्ट सेट कर रखा है। तो ये एक पूरी पावर पैक्ड वॉच बन जाती है फीचर्स के साथ, वो भी सिर्फ वन सेवन डबल नाइन की रेंज में। तो आप इसको मैक्सिमा की साइट या फिर अपने नज़दीकी डीलर से कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं और ये सब ई कॉमर्स वेबसाइट पे अवेलेबल है।